नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है कि क्या बजट में बढ़ाई जाएगी केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी, फिटमेंट फैक्टर को मिलेगी हरी झंडी। अब ये सवाल कर्मचारियों के मन में आ चुका है। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, 1 फरवरी 2022 को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण बजट पेश करेगी। बजट से सभी उम्मीद कर रहे हैं कि वह ऐसा हो जो कोविड 19 की तीसरी लहर के समय अर्थव्यवस्था को बिसट दे। क्या इस बार बजट में केंद्रीय कर्मचारियों के वेतन को बढ़ाया जाएगा? वित्त मंत्री फिटमेंट फैक्टर को हरी झंडी देगी? अब कर्मचारियों के मन में ये सवाल उठ रहा है। ऐसी उम्मीद है कि बजट 2022 में फिटमेंट फैक्टर पर भी फैसला हो सकता है। इस पर कैबिनेट से मंजूरी मिलने पर इसे बजट के खर्च में शामिल किया जाएगा। केंद्र सरकार फिटमेंट फैक्टर को बढ़ाती है तो केंद्रीय कर्मचारियों के वेतन अपने आप बढ़ जाएगा। फिटमेंट फैक्टर केंद्रीय कर्मचारियों के सभी कर्मचारियों के लिए बेसिक वेतन तय करता है। फिटमेंट फैक्टर को आखिरी बार 2016 में बढ़ाया गया था, जिसे कर्मचारी की न्यूनतम बेसिक सैलरी छह हजार रुपये से बढ़कर अठारह हजार रुपये हो गई थी। दोस्तों, फिटमेंट फैक्टर से संभावित बढ़ोतरी से न्यूनतम बेसिक वेतन छब्बीस हजार रुपये हो सकता है। सभी न्यूनतम बेसिक पे अठारह हजार रुपये से बढ़कर छब्बीस हजार रुपये हो जाएगा। अगर बेसिक पे अठारह हजार रुपये से बढ़कर छब्बीस हजार रुपये हो जाता है तो महंगाई भत्ता भी बढ़ जाएगा। दोस्तों, महंगाई भत्ता बेसिक वेतन के 31% के बराबर है। डीए का कैलकुलेशन डीए की दर को बेसिक पे से गुणा करके निकाला जाता है, यानी बेसिक वेतन बढ़ने से अपने आप महंगाई भत्ता बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।